हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का Shiksha4Naukari में। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं Utet Uttarakhand 2022 के लिए इंपॉर्टेंट सेट्स देखने वाले हैं, जिसमें आज हम एमसीक्यूज क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। यहाँ हमारे पास प्रैक्टिस सेट नंबर आज सेवन को हम डिस्कस कर रहे हैं और ये एक तरीके से मॉक टेस्ट है। सभी क्वेश्चंस हमने इंक्लूड किए हैं, सभी सब्जेक्ट से क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हैं। प्रीवियस अगर आपने मॉक टेस्ट या प्रैक्टिस सेट नहीं देखा है जो सिक्स वाला था, तो उसको आप टेलीग्राम पर जाकर चेक कर सकते हैं। पीडीएफ भी मैंने टेलीग्राम पर अपलोड कर दी है, तो मेक श्योर आप पीडीएफ लेने के लिए या इंपॉर्टेंट लिंक के लिए आप टेलीग्राम को ज़रूर कनेक्ट कर लें Shiksha4Naukari के। और प्रीवियस जितने भी सेट हैं उनका लिंक आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऊपर में मैं लगा दूंगा, आप इस वीडियो के बाद चेक कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपने आज का important practice set number seven. Hindi English दोनों में क्वेश्चन को इंक्लूड किया है मैंने, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है भाई।
हिंदी में भी मिलेंगे आपको, में मिलेंगे क्वेश्चन।
इंग्लिश
वीडियो को लास्ट तक देखना, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन को इंक्लूड किया है। सीडीपी के के भी हैं,
क्वेश्चन हैं, हिंदी इंग्लिश के भी हैं और ईवीएस के क्वेश्चन भी मैंने इंक्लूड किए हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। पहला ही क्वेश्चन है आपका सीडीपी के लिए, और आज हम ये लोग ये जो पेपर है हम पेपर वन के लिए Utet Paper-1 के लिए हम मॉक टेस्ट डिस्कस कर रहे हैं। तो the problems encountered in the adolescents are, देखो एडोलसेंट्स यानी कि किशोरावस्था से क्वेश्चन मैंने प्रीवियस वाले सेट में भी डाला था, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि ये जो है पियाजे की जो स्टेजेस हैं, डेवलपमेंट स्टेज हैं, उसमें एक महत्वपूर्ण स्टेज आती है जिसको हम बोलते हैं एडोलसेंट स्टेज। तो इसमें जो है क्या-क्या परेशानियां देखी जाती हैं जब बच्चा एडोलसेंस यानी कि किशोरावस्था में पहुंच जाता है। Option A personal and social problem, home and family related problems, problems of health and physical self esteem. तो आपको option A B C D में से चूज़ करना है कौन सा करेक्ट आंसर रहेगा। किशोरों में आने वाली कौन-कौन सी समस्याएं, व्यक्तिगत और सामाजिक समस्याएं हैं, घर और परिवार संबंधित समस्याएं हैं, स्वास्थ्य और शारीरिक या आत्मसम्मान समस्याएं हैं। तो राइट आंसर है देखो ऑप्शन नंबर डी रहेगा। यहाँ पर डी क्या बोलता है, ऑप्शन ए बी सी तीनों की तीनों जो हैं प्रॉब्लम्स देखी जाती हैं, तीनों की तीनों समस्या किशोरों में ज़्यादातर देखी जाती हैं कि उन्हें व्यक्तिगत और सामाजिक समस्याएं भी
आती हैं जब बच्चा इस
चरण में, इस स्टेज में चला जाता है, यानी कि चौदह साल से अब आपका जो बच्चा हो जाता है तो वो किशोरावस्था में चला जाता है अकॉर्डिंग टू पियाजे। और घर और परिवार संबंधित यानी कि वो घर में अपना समायोजन किस तरीके से कर रहा है तो वो भी चीज़ देखी जाती है। स्वास्थ्य से रिलेटेड, शारीरिक और सेल्फ स्टीम से रिलेटेड आत्मसम्मान की जो समस्या है वो सबसे ज़्यादा इसी एज में बच्चे को फेस करनी पड़ती है। और इसके साथ साथ जो एक प्रॉब्लम और है वो होती है भाई सेक्स रिप्रोडक्शन और हेल्थ प्रॉब्लम। यहाँ पर इस स्टेज में बच्चे की जो है बॉडी में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस होते हैं, तो जो वो किशोरावस्था में देखे जाते हैं, इसी को बोलते हैं हम सेक्स रिप्रोडक्शन या फिर हेल्थ प्रॉब्लम भी, फोर्थ प्रॉब्लम भी मैं इसमें मेंशन कर दी है। तो ये चार समस्याएं ऐसी हैं जो एडोलसेंस में एनकाउंटर की जाती हैं अकॉर्डिंग टू पियाजे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, option number D is the right answer. Next बढ़ते हैं भाई क्वेश्चन नंबर हम टू के साथ में। Continuous aspect in Continuous and comprehensive evaluation implies, Hindi में भी देखेंगे अभी इसे, बात कर रहा है सीसीई की, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की बात की जा रही है। तो इसमें जो है जो सतत टर्म है कॉन्टिन्यूस यानी कि लगातार चलने वाली, इस एस्पेक्ट का क्या मतलब है कॉन्टिन्यूस और कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन में, सतत और निरंतर चलने, व्यापक रूप से चलने वाले मूल्यांकन में। तो जो वर्ड सतत है यानी कि कॉन्टिन्यूस है, उसका क्या मीनिंग है? ऑप्शन ए बोलता है continuous observation and support to the children during teaching learning employ different tools, continuous comparison of learners performance. C बोलता है conducting formal paper pencil test in fixed interval throughout the academic session या periodic testing of children to gauge their ability memorization and recall.
of
तो देखो ऑप्शन नंबर डी तो यहाँ से बिल्कुल हटा दो। डी क्या बोलता है, यहाँ पर रट्टाफिकेशन की बात हुई। मेमोराइजेशन मतलब आप किसी भी चीज़ को बच्चे को रटवा रहे हैं या याद करा रहे हैं जिससे उसकी एबिलिटी बढ़ जाए। रटने से कभी भी किसी भी व्यक्ति की एबिलिटी यानी कि क्षमता या उसमें लर्निंग नहीं होता है।
का विकास
तो ये तो सीसीई का पार्ट ही नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल हटा देंगे।
भी, तो इसको आप
तो अब आपके पास तीन ऑप्शन बचे हैं जिसमें से आपको चूज़ करना है। तीसरा ऑप्शन बोलता है कि आप पेपर पेंसिल टेस्ट का इस्तेमाल करेंगे, फिक्स इंटरवल टाइम देंगे एक एकेडमिक सेशन में। तो ये क्या है, कॉन्टीन्यूस कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन है? जी नहीं। पेपर पेंसिल टेस्ट के, ओनली पेपर पेंसिल टेस्ट के थ्रू आप सीसीई नहीं कर सकते, यानी कि व्यापक मूल्यांकन बच्चे का नहीं कर सकते। करेक्ट आंसर है option number C. Continuous observation, लगातार बच्चे का निरीक्षण करेंगे, उसको सहायता करेंगे जब आप टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में रहेंगे, यानी कि बच्चे को जब आप लर्निंग कराएंगे डिफरेंट टूल्स के माध्यम से, तो उसको आप आकलन भी करेंगे, उसको सपोर्ट भी करेंगे और लगातार उसके साथ बने रहेंगे उसकी पूरी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। तो ये कॉन्टीन्यूस का मतलब है यहाँ पर। Option A is the right answer. दोबारा देख लेते हैं, सतत और व्यापक मूल्यांकन में निरंतर पक्ष का क्या तात्पर्य है। ऑप्शन ए यहाँ पर सही था। शिक्षक अधिगम दौरान विभिन्न उपकरणों का उपयोग करते हुए बच्चों को निरंतर अवलोकन करना, बच्चे को निरंतर आप ऑब्जर्व करेंगे और जो भी उन्हें प्रॉब्लम आ रही है उसमें उनकी हेल्प करेंगे।
के
तो ये क्या है, ये कॉन्टीन्यूअस यानी कि सतत का मीनिंग है सीसीई में। सीसीई का मतलब क्या होता है, व्यापक, यानी कि हर एक पहलुओं पर बच्चे की आप आकलन कर रहे हैं, चाहे आप उसकी पेपर पेंसिल टेस्ट हो सकता है या उसकी पर्सनैलिटी टेस्ट हो सकता है या फिर उसका बिहेवियर हो सकता है। तो इन सारी चीज़ों पर जब आप बच्चे का ऑब्जर्वेशन करते हैं तो वो सीसीई के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, बच्चे के अवलोकन, ऑब्जर्व, ऑब्जर्व में रखना है लगातार बच्चे को कि कितना सीख रहा है, क्या उसका बिहेवियर है, क्या उसको पढ़ाई में इंटरेस्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है तो उसकी हेल्प करनी है, डायग्नोइज करना है उसको। तो ये सारी चीज़ें कॉन्टीन्यूस एक्सप्लेन करता है। Option A is the right answer.
नेक्स्ट लेके आते हैं भाई question number third. According to पियाजे which stage of cognitive development displays object permanence. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। सी टेट में भी इस तरीके का क्वेश्चन कई बार आपसे रिपीट हुआ है, यू टेट में भी इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ऐसे क्वेश्चन हमें गलत नहीं करने। तो ये पूछना है कि पियाजे की कौन सी स्टेज में, which stage of cognitive development यानी कि संज्ञानात्मक विकास की कौन सी अवस्था में बच्चा ऑब्जेक्ट परमानेंस डिस्प्ले करता है, यानी कि वस्तु स्थायित्व कौन सी चरण में बच्चा दिखाता है, सेंसरी मोटर स्टेज में, कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज में, प्री ऑपरेशनल स्टेज या फिर फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। हिंदी में देखते हैं पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के कौन सा चरण वस्तु स्थायित्व प्रदर्शित करता है, संवेदी पेशीय, मूर्त संक्रियात्मक, पूर्व संज्ञानात्मक या फिर मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। आपको बतानी है कि फॉर्मल ऑपरेशन में करता है या फिर कॉन्क्रीट ऑपरेशनल में करता है या फिर संवेदी पेशी यानी कि सेंसरी मोटर में करता है। तो देखो वस्तु स्थायित्व रहता है बच्चे का जब बच्चा पैदा होता है, जिसको बोलते हैं सेंसरी मोटर स्टेज, और जो दो ज़ीरो से यानी कि बर्थ से दो साल तक की अवस्था पियाजे ने बोली है। और वस्तु स्थायित्व का मतलब क्या है कि बच्चा जो है अपने आसपास जो भी चीज़ें हैं उन्हें परमानेंट समझ लेता है। आप सपोज इसका कोई टॉय है और उस टॉय को वो रियल समझता है, आप उस टॉय को हटा भी लोगे तो उसके माइंड में वही चीज़ रहेगी। वस्तु स्थायित्व यानी कि अगर उसके पास वो टॉय नहीं होगा फिर भी उसके माइंड में उस टॉय की इमेज बनी रहेगी, तो उसे वस्तु स्थायित्व कहते हैं। और ये कॉग्निट ये चीज़ देखी जाती है जो छोटी एज ग्रुप के बच्चे होते हैं कि बच्चा उसको विजुलाइज कर सकता है, यानी कि देख सकता है उस ऑब्जेक्ट को। जब आप वो ऑब्जेक्ट उसके आसपास नहीं है या आप उसको छुपा देते हो तो फिर भी बच्चा उसी में ही ध्यान लगाए रहता है। तो ऐसी अवस्था जो होती है उसको हम वस्तु स्थायित्व कहते हैं और ये सेंसरी मोटर स्टेज में आता है। ठीक है, इसके बाद की जो स्टेज है वो कंक्रीट है, आ, दो से दो से सात साल की अवस्था, फिर प्री ऑपरेशनल सात से ग्यारह साल की अवस्था, और फिर फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज जिसमें आंधी तूफान की अवस्था भी इसको कहा जाता है, यानी कि बच्चा अमूर्त थिंकिंग करने लगता है ग्यारह से आगे तक की जो अवस्था है, यानी कि चौदह साल में एडोलसेंस में जब आप पहुंच जाते हैं। तो right answer option number A. Next आता है क्वेश्चन नंबर फोर। अब ये क्वेश्चन है आपका हिंदी भाषा से, लैंग्वेज हिंदी से लिया गया क्वेश्चन है। मौखिक भाषा का आकलन डैश पर सर्वाधिक बल देता है। मौखिक भाषा का आकलन किस चीज़ पर सबसे ज़्यादा बल देता है? धारा प्रवाह की तीव्रता पर, संस्कृत निष्ठ शब्दों के प्रयोग पर, उच्चारणगत शुद्धता पर या विचारों की क्रमबद्धता पर। मौखिक भाषा यानी कि ऑरल लैंग्वेज का जब इवैल्यूएशन करेंगे हम तो वो किस चीज़ पर सबसे ज़्यादा फोकस करता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, विचारों की क्रमबद्धता। अब विचारों की क्रमबद्धता का मतलब क्या है कि जो भी आप बोल रहे हो, जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ, अगर वो वर्ड्स बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ऑर्गेनाइज नहीं होंगे तो आप तक एक कंप्लीट मैसेज नहीं पहुंच पाएगा। कि अगर मैं क्वेश्चन को सही से ना पढ़ूं तो आपको उसका मीनिंग ही क्लियर नहीं होगा। क्रमबद्धता मतलब अगर मैं सही से ना पढ़ूं तो आपको इस पूरे सेंटेंस का मीनिंग समझ में नहीं आ पाएगा। और मैं अपने अगर कोई भी व्यक्ति जो बोल रहा है वो अपने भावों को, विचारों को भली भांति दूसरों तक अगर नहीं पहुंचा पाता है तो उसमें क्या है, विचारों की क्रमबद्धता नहीं है। और भली भांति पहुंचा पाता है तो उसको हम बोलते हैं विचारों की क्रमबद्धता, जो मौखिक भाषा में सबसे ज़्यादा देखी जाती है आकलन करते हुए। यानी कि जब भी आप मौखिक भाषा का आकलन करेंगे तो उसमें ये चीज़ सबसे ज़्यादा देखी जाती है। तो D is the right answer. Next question number आता है हमारे पास फाइव, व्याकरण शिक्षण की अपेक्षाकृत बेहतर विधि है। जो व्याकरण यानी कि ग्रामर टीचिंग की सबसे अच्छी मेथड या सबसे अच्छा मेथड कौन सा है? आगमन मेथड है जिसको हम बोलते हैं इंडक्टिव, इंडक्टिव मेथड, निगमन यानी कि डिडक्टिव मेथड, सूत्र विधि यानी कि फॉर्मूला, फॉर्मूला मेथड, पुस्तक विधि यानी कि बुकिश लैंग्वेज जिसको हम बोलते हैं बुक मेथड। तो कौन सी सबसे अच्छी विधि है व्याकरण शिक्षण के लिए, व्याकरण पढ़ाने के लिए सबसे अच्छी विधि इनमें से कौन सी है? करेक्ट आंसर है हमारे पास आगमन विधि। अब आगमन विधि में क्या होता है ये हमें समझना जरूरी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये। अब ये देखो ये कई जगह पूछ लिया जाता है, सीडीपी में तो आता ही है, साथ साथ ये लैंग्वेजेस में भी आ जाता है, हिंदी और इंग्लिश में भी पूछ लिया जाता है, हिंदी इंग्लिश पैडागॉजी में भी पूछ लिया जाता है, इसके साथ साथ ये साइंस में भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ईवीएस में भी इस क्वेश्चन को पूछ लिया जाता है। तो इसको समझना ज़रूरी है कि आगमन विधि क्या होती है और निगमन विधि क्या होती है। तो देखो आगमन विधि का मतलब क्या है, जब भी आप स्टूडेंट्स को, ठीक है, कोई भी एक उदाहरण यानी कि एग्जाम्पल देंगे और उस एग्जाम्पल के माध्यम से आप किसी पर्टिकुलर रूल तक पहुंचेंगे या फिर किसी सूत्र तक पहुंचेंगे, किसी फॉर्मूले तक पहुंचेंगे। सपोज आप बच्चे को मैथमेटिक्स पढ़ा रहे हैं तो आपने उसको एक उदाहरण दिया, एग्जाम्पल दिया, अब उस उदाहरण की सहायता से आप कहाँ पहुंचे, एक नियम पर पहुंचे, एक रूल पर पहुंचे। तो इस प्रकार का जो विधि और इस प्रकार की जो टीचिंग है वो कहलाती है हमारी आगमन विधि कहलाती है। और इसमें चार पद होते हैं। आगमन विधि के अगर मैं पदों की बात करूं तो इसमें चार चरण देखे जाते हैं। पहला चरण क्या होता है, आपको इसमें एग्जाम्पल देना होता है, ठीक है, एग्जाम्पल आपने दे दिया, उसके बाद आपको निरीक्षण करना पड़ता है, जो चीज़ आपने एग्जाम्पल के थ्रू बताई है उसका निरीक्षण करेंगे। उसके बाद सामान्यकरण करेंगे, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं जनरलाइजेशन बोलते हैं, सामान्यकरण। और लास्ट आता है हमारे पास फोर्थ होता है परीक्षण, ठीक है भाई, निरीक्षण करना परीक्षण करना दोनों अलग चीज़ें हैं। तो ये हो गए चार चरण हो गए किस विधि के, आगमन विधि के। अब निगमन विधि इसकी अपोजिट होती है, यानी कि डिडक्टिव मेथड क्या होता है, जब आप किसी रूल यानी कि किसी भी फॉर्मूले की हेल्प से बच्चे को कोई एक एग्जाम्पल या किसी एक पर्टिकुलर नियम की तरफ लेके जा रहे हैं तो या वो क्या कहलाता है हमारे पास, निगमन विधि कहलाती है, डिडक्टिव मेथड कहलाता है। आगमन भी क्या है कि आप एग्जाम्पल के थ्रू कुछ ड्राइव करके लेके आ रहे हैं, कुछ फॉर्मूला जनरेट कर रहे हैं, कुछ रूल बना रहे हैं। और निगमन में क्या है, आप रूल की मदद से प्रॉब्लम को समझा रहे हैं। तो ये हुआ डिफरेंस। नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई क्वेश्चन नंबर सिक्स के साथ। बच्चों की भाषाई क्षमता की क्रमिक प्रगति के बारे में बताने में सर्वाधिक महत्व करता है। जो बच्चों की भाषाई क्षमता होती है यानी कि लैंग्वेज, लैंग्वेज एबिलिटी जिसको हम कह सकते हैं, उसकी क्रमिक प्रगति यानी कि रेगुलर वे में आप उसकी प्रोग्रेस चेक कर रहे हो कि बच्चा जो है भाषा के कितना लर्न कर चुका है, उसकी क्रमिक प्रगति रखने के लिए आपको सबसे अधिक क्या चीज़ हेल्प करेगी। पोर्टफोलियो, लिखित परीक्षा, अवलोकन यानी कि ऑब्जर्वेशन, ठीक है, जांच सूची यानी कि चेकलिस्ट। हिंदी का क्वेश्चन था इसलिए मैंने इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट नहीं किया। पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो बोलते हैं लिखित परीक्षा यानी कि रिटन टेस्ट, सारी चीज़ें यहाँ लिख दी हैं। अब आपको बताना है कि बच्चे के लैंग्वेज एबिलिटी को चेक करने के लिए प्रॉपर वे में, रेगुलर वे में चेक करने के लिए आप क्या यूज़ करेंगे। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पोर्टफोलियो का इस्तेमाल आप करेंगे, ठीक है। और पोर्टफोलियो क्या होता है भाई, इसमें जो पोर्टफोलियो जो होता है ये प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषाई क्षमता को आकलन करने में सबसे अधिक और सबसे महत्वपूर्ण विधि जो होती है पोर्टफोलियो होता है, ठीक है। इसमें बच्चे के सारे रिकॉर्ड्स रखे जाते हैं रेगुलर वे में, ठीक है, regular day day to day basis पर बच्चे की रिपोर्ट जो है एक फाइल में मेंटेन की जाती है, उसी को पोर्टफोलियो बोलते हैं। और ये भाषाई क्षमता को प्राथमिक स्तर पर आकलन करने में सबसे अधिक महत्व करता है। और इसके साथ साथ इस विधि के साथ साथ आप बच्चे में को समझने में जो भी परेशानी है रही है तो उसके अकॉर्डिंग आप उसको रेमेडियल टीचिंग भी दे सकते हैं, उपचारात्मक शिक्षण भी बच्चे को कर सकते हैं। तो option A is the right answer. Next आता है question number seven, pick out the word which is spelled correctly. English का क्वेश्चन है भाई, इंग्लिश ग्रामर का क्वेश्चन है ये। इस तरीके के क्वेश्चन आपके पास देखने के लिए मिलेंगे कि आपको बताना है कि सिंसियरली की स्पेलिंग करेक्ट कौन सी है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं, तो right answer option number D, S I N C E R E L Y, sincerely. तो डी इसका अभी उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास eight, which of the following is important to consider while deciding the text for student reading. आपको ये बताना है कि दोनों क्वेश्चन मैंने हिंदी में डाल दिए, यानी कि इंग्लिश, इंग्लिश का ही क्वेश्चन था बेसिकली, तो इसलिए इसको इंग्लिश में ही रखा जाएगा। डिफिकल्टी लेवल देखा जाता है बच्चे का, इंटरेस्ट देखा जाता है, या फिर टेक्स्ट की लंबाई देखी जाती है, या both A and B. Question समझा देता हूँ कि क्या सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जब आप डिसाइड करेंगे text for the student reading, यानी कि बच्चे को आपने रीडिंग करने के लिए बोला है तो उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या चीज़ है। उसका कठिन लेवल होना चाहिए, जो भी आपने बच्चे को पैराग्राफ दिया है या बुक रीडिंग दी है वो कठिन होनी चाहिए, या बच्चे का इंटरेस्ट लेवल देखना है, या फिर जो टेक्स्ट आपने दिया है उसकी लंबाई देखनी है कि वो छोटा है या बड़ा है, या दोनों ए और बी। तो correct answer option number D है कि आप जब भी रीडिंग बच्चे को देंगे, रीडिंग करने के लिए देंगे, तो रीडिंग केवल ऐसी नहीं होनी चाहिए कि बच्चे ने पढ़ दिया, पढ़ने के साथ साथ बच्चे को इंटरेस्ट भी उसमें डेवलप होना चाहिए। तो डिफिकल्टी लेवल भी आप उसका चेक करेंगे कि ज़्यादा डिफिकल्ट तो नहीं है। उसके साथ साथ बच्चे को उस को पढ़ने में इंटरेस्ट आ रहा है नहीं आ रहा। अगर इंटरेस्ट आएगा तो बच्चे ने जो पैराग्राफ या बुक रीडिंग या लेसन को रीड किया है उसको समझने में उसको काफ़ी आसानी होगी। तो option D is the right answer. Next बढ़ते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर आ गया हमारे पास नाइन। तो मेघना Saxena, English teacher of class eighth, ask the student to take which of the following caution while writing. मेघना एक टीचर हैं जो क्लास आठ की कक्षा अध्यापिका हैं, उन्होंने अपने स्टूडेंट से बोला है कि आपको लिखते समय किन चीज़ों पर ध्यान रखना है। होल्डिंग पेन और paper properly, B proper writing material should be used, C use proper punctuation marks, या डी ऑल the above. तो भाई सारे सारी चीज़ों को आपको लिखने में ध्यान रखना होगा कि आपको पंचुएशन का भी ध्यान रखना है, प्रॉपर राइटिंग मटेरियल कि क्या आप लिख रहे हैं उस चीज़ का भी ध्यान रखना है, पेन को आपने कैसे पकड़ा है, एक प्रॉपर तरीके में आप पेन को पकड़ा हुआ है या नहीं पकड़ा, तो ये भी आपकी राइटिंग स्किल्स पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट डालता है। तो तीनों की तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास question number 10, which of the following pedagogical process is for class fifth according to the EVS curriculum. EVS curriculum के अकॉर्डिंग पाठ्यक्रम के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा शैक्षणिक प्रक्रिया कक्षा 5 के लिए है? ऑप्शन ए बोलता है सहपाठियों शिक्षकों को बड़े बड़ों के बीच पक्षपात, भाई पक्षपात तो करना ही नहीं है, ऑप्शन यहाँ से बिल्कुल हटा दिया जाए। पशुओं के अधिकार और पशुओं के नैतिक उपचार के बारे में चर्चा करना बिल्कुल नहीं जी। पाठ्य पुस्तकों के अलावा अखबार, पत्रिका, किताबें और किसी भी अन्य संसाधनों को पढ़ना, या फिर नीचे बोला गया है उपयोग सभी। तो आपको आंसर करना है कि भाई क्या सही होगा। क्वेश्चन को एक बार और पढ़ लेते हैं। ईवीएस पाठ्यक्रम के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा शैक्षिक प्रक्रिया कक्षा 5 के लिए है? कौन सी शैक्षिक प्रक्रिया कक्षा 5 के लिए है, ये पूछा गया है कि discuss about prejudice stereotype biased among the peer teacher and elders, चलो ठीक है। Discuss about animal rights and ethics, ये भी ठीक है। रीडिंग न्यूज़पेपर रिसोर्सेज, सही है भाई। ऑल the above आएगा यहाँ पर ऑप्शन डी। कहने का क्या मतलब है कि आप न्यूज़पेपर, मैगजीन, बुक्स इनको तो पढ़ेंगे और इसके अलावा जो भी दूसरे अदर रिसोर्सेज हैं जहाँ से आप ईवीएस के बारे में स्टडी कर सकते हैं तो वो भी पढ़ सकते हैं। एनिमल्स राइट के बारे में, ईवीएस के बारे में पढ़ाया जाता है भाई, बिल्कुल सही है। डिस्कस अबाउट स्टीरियोटाइप्स यानी कि जो भी जेंडर बाइज्ड होते हैं उन चीज़ों को भी पढ़ाया जाता है। तो option A B C D सारे के सारे यहाँ पर सही हैं ईवीएस के रिस्पेक्ट में। नेक्स्ट बात करते हैं भाई question number 11, identify the type of assessment from the following statement. दो स्टेटमेंट दिए हैं आपको, आकलन के प्रकार पहचानना है कि कौन सा आकलन है। It is a diagnostic and remedial, it makes provision for effective and frequent feedback. भाई देखो दो तरीके के असेसमेंट होते हैं, फॉर्मेटिव असेसमेंट प्रीवियस अगर आप मेरी क्लासेस देख रहे होंगे तो मैंने समझाया हुआ है, और दूसरा समेटिव असेसमेंट। अब आपको इन दोनों स्टेटमेंट से चूज करना है कि कौन सा स्टेटमेंट है, फॉर्मेटिव है, समेटिव है, स्कॉलेस्टिक है या को स्कॉलेस्टिक है। हिंदी में भी बता देता हूँ। निम्नलिखित कथनों में से मूल्यांकन के प्रकार को पहचानिए। यह नैदानिक और उपचारात्मक होता है, यह प्रभावी और आवर्तित प्रतिक्रिया का प्रावधान करता है, रचनात्मक, योगात्मक, स्कूली या सह स्कूली। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, रचनात्मक आकलन, जिसको हम क्या बोलते हैं, फॉर्मेटिव असेसमेंट। फॉर्मेटिव असेसमेंट कैसा होता है, रेमेडियल होता है, उपचारात्मक होता है, ठीक है। और ये क्या होता है, प्रभावी होता है, काफ़ी इफेक्टिव रहता है। फॉर्मेटिव असेसमेंट का अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, मैंने आपको कई बार बताया है, जैसे आप क्लास में बच्चों का सेशनल टेस्ट लेते हैं या फिर यूनिट टेस्ट जो होता है बच्चों का, या फिर आप बोल सकते हो कि जो आपका वीकली टेस्ट होता है, यूनिट टेस्ट होता है, जिसको एस ए बोलते हो, एफ ए बोलते हो, तो वो सब क्या आता है, फॉर्मेटिव असेसमेंट कि आपने जितना पढ़ा दिया उतना बच्चे की प्रगति देखी जाती है और उसके अकॉर्डिंग उसको डायग्नाइज करके, प्रॉब्लम को डायग्नाइज करके उसको रेमेडियल टीचिंग दी जाती है। तो option number A is the right answer. तो भाई ये थे हमारे आज के important mock test question. I hope आपको पेपर 1 UTET के लिए क्वेश्चन पसंद आए होंगे, हेल्प करेंगे आपके एग्जामिनेशन में। टेलीग्राम को जरूर कनेक्ट कर लेना, इस वीडियो का पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। मिलेंगे आपसे एक और नई वीडियो के साथ में। Thank you for watching.